आर एसोसेशन जम्मू ने आज एक रैली पोर्ट प्रेमिसिस से शुरू की और जब हम रास्ते में आ रहे थे तो रास्ते में युवार राजपूत सबा जो एक हमारी स्टेट की यूटी की एक बड़ी आर्गनाईजेशन है वो साथी हमारे साथ मिले और जू ही रास्ते में ह जो डेली वेजर्ज हैं वो भी हमारे साथ मिले तो यह जो अवाम की लड़ाई आज की डेट में बन चुकी है बार एसोसेशन ने एक काल दी थी सबसे पहले उन्होंने अपील की थी एल जी साब के सामने और एड्मिस्टेशन के सामने कि एक मल्टी स्टोरी कंप्लेक्स हमा जिसमें डेट रिकवरी टर्ब्यूनल जिसमें हमारे सारे कंजूमर फोरम्स, कंजूमर कमिशन, हुमन राइट्स कमिशन और जितने भी जुडिशल और क्वाजाई जुडिशल हमारी बाडीज हैं जिनके साथ वुकास हाइबान और जर्नल पब्लिक जो हैं उनका तालूक है वो सारे बड़े अराम से इस जुडिशल इंस्टिचूशन को स्टेंटन करें और वहां से हम लोगों का काम हो दूसरी आर्गनाइजेशन हमारे साथ युवा राजपूत्सवा के आफिस भीरर्स प्रेजिडेंट साथ भी मेरे साथ हैं वाइस प्रेजिनिर वाइस प्रे की थी एलजी एडमिस्टेशन को कि महराज हरी सिंग जी जिनकी ये स्टेट है जो इस स्टेट के मालिक हैं जिनों ने ये स्टेट खुद परचेज की थी जिस स्टेट का हिस्सा जम्मू शिर्नगर लदाक और गिलगित हैं उनके बर्डे पे छुटी होनी चाहिए यह दिमा हम ये सोच रहे थे मेरे नोटस में ये बात लाई गई थी कि एलजी साब और एडमिस्टेशन ने इनको आश्वासन दिया था कि हम इस दिन को बर्डे इस इनकी बर्डे को हम चुटी डिकलेर कर देंगे लेकिन आज तक महराज साब के बर्डे की चुटी मी डिकलेर नहीं ह आता हूं महरायद हरी सिंग जी एक इंस्टिशन थे इन हिमसेल्फ उनके लिए छुटी तो एक बहुत चोटी सी बात है उस चोटी सी बात को ले करके भी आपने इतनी अड़ी लगाई हुई है और इतनी अर्चने आप डाल रहे हो जिसके लिए एक मिनट में आप अपने आ 28 साल से डेली वेजर का काम कर रहे हैं जो लोग हमारे घरों में पानी आज हमें पिला रहे हैं हम आप लोग जो मीडिया के लोग यह हमारे सामने खड़े हो अवाम के लोग जो हमारे सामने खड़े हैं उन सब का जो वाटर एक असेंशल कमटिटी है असेंशल कमटिटी को हर गर में ये लोग पहुचा रहे हैं, आपने आन देखी की, इनकी डिमांज की, इनके राइट्स बनते हैं, स्टेट गवर्मेंट ने मैंने पहले भी कहा, SRO 64 निकाला था, उसमें कोई कंडिशन्स लेड डाउन थी, हमने ये कहा, कि जो गाइड लाइन्स गवर्मेंट के टाइम पे यहां बनी थी, जब ये स्टेट गवर्मेंट थी, आज आप उसको लिटल बिट माडिफाई कर लीजिए, साथ के बजाए दस साल कर दीजिए, लेक की डिमांड्स जो जाइस डिमांड्स हैं, उनको मानना चाहिए, और इनकी सर्फिस्ज रेग्ल्राइज करनी चाहिए, इनकी जो आन्पेड सेलरी है, मुझे ये भी पता चला, सेलरी जो है, इसे राइट आफ एन इमप्लाई, इन्पार्चुनेटली, बहुत से ऐसे डेली पेजर्स हैं जिनको आज तक सेलरी नहीं मिली है यह सारी बातों को ले करके बार एसोसेशन की में डिमांड्स जो मैंने आपके साथ अभी गिनी है कि हमारा एक ही कंप्लेक्स के अंदर मल्टी स्टोरी कंप्लेक्स बनना चाहिए जहां पे सारी की सारी अदालतें जो है वो साना हो और इंसाफ की इंस्टीउशन एक ताकतवार इंस्टीउशन जो है के तोड़ पे उबरें दूसरी प्रसाइज डिमांड हमारी यह है महराज हरी सिंग जी जो इतनी बड़ी शक्सियत हैं जिनका इंटरनेशनल स्टेचर था उनके नाम की आपको शर्मानी चाहिए कि उनके नाम की आज़ तक आपने उनके बढ़ने पर शुक्ति नहीं तीसरी हमारे इंपलाईज की जो डिमांड थी वो मैंने आपके सामने वो भी ले कर दी यह तीनों डिमांड को ले करके आज वुकला साहिबान पी-एची के इंपलाईज और युआ राजपुत्सवा के ल नजर में मदे नजर रखते हुए अपने हाथ में तरंगा जंडा जो है ये हाथ में हमने लिया हुआ था और हम अपनी देश बक्ती जो है उसको एग्जिबिट कर रहे थे बता रहे थे हम देश बक्त हैं और नेशनल फ्लैग ले करके हम इंसाफ आप लोगों से मांगने आ किस तरह से बार देखेगी आगे आने वाले जिनों में किस तरह किस तरह से लड़ाई हैं देखिए हमने ये बोला हुआ है बार एसोसेशन और जुबार राजपूत सभा जो है ये युनाइटिड ली पी एची इंप्लाइस के साथ भी वैसे ही खड़े रहेंगे जैसे वे लोग हमारे साथ आज की डेट में करें बोलूं